कि दोस्तों आज हम ऐसे जल के बारे में देखेंगे जो गो थी फायदे माने अपने तोचा के लिए अपने स्कीन के लिए इसका नाम है पतंजली सोंदर्या ऐलेव1 जेल इस वीडियो में इस जल के क्या फाइदे है क्या तोटी है क्या साइड इपक है वो कैसे प्रयोग किया जाता है यह इस वीडियो में आगे देखें यह वीडियो पूरा देखिए आगे देखें एलोवेरा जेल के रिव्यू एन इन्फॉर्मिशन पतन जली सुंदर या एलोवेरा जल की प्राइसे मात्र नब्वेर हुए इसके पैकिंग में नेट वैल्यू है जेड सो मेल यह जल पतन जली आयरुवेद लिमिटेड इसके दोरा निर्मित है यह जल पूरा नैचरल है पूरा एलोवेरा सरीका है सेम इसमें एलोवेरा जैसे कंटेन दिखते है और प्यूर नैचरल है जो की स्किन के लिए बहुत ही फायदेमन होता है आगे देखें एलोवेरा जल के फायदे उपयोग नमबर एक किल मुहासो के लिए चेहरे पर पतन देखें़連 जैल के लाब होता है क्योंकि एलोवेरा में एंटी गुन मोजुद होते है इसलिए यह जल मुहासिक लिए बहुत ही फाइदे मंद है और गुनकारी है उपयोग नमबर दो संबर्ग पतंजरी ऐलोवेरा जेल संबर्ग की समस्या में भी राहत दिलाता है ऐलोवेरा जेल को संबर्ग कोस्टोमिक में मी उपयोग किया जाता है इसलिए संबर्ग में यह फाइदे मंद है उपयोग नमबर 3, सुजन कम करे, एलोवेरा में एंटी इंपलेक्शमेट्री गुन होती है जिससे कारण सुजन की समस्या से राहत डिलाता है उपयोग नमबर 4, तोचा के टेक्चर में सुदार, एलोवेरा जल में कौफी साम्मे होता है ऐसे में इसके रोजना उपयोग से तोचा में निखार आता है और तोचा में बनावट में भी सुदार आता है उपयोग नमबर 5, दाग धब्बो के लिए, कई बार मुहा से तो ठीक हो जाते हैं लेकिन उनके दाग धब्बे रहा राते हैं इसलिए पतन जली ऐलो राजर डाग धब्बो के लिए हलका करने में मददगार होता है उपयोग नमबर 6, प्राक्रोटिक माइसोराइजर कई बार मोसम और कन्य कारणों से तोचा में नमी होने लगती हैं इसके अलावा कुछ ऐसे पेशवाष भी होते हैं जिससे तोचा रुखी होने लगती हैं लेकिन पतन जली ऐलो राजर तोचा में नमी को बरकरार रखकर तोचा में रुखापन होने लगता हैं उपयोग नमबर 7, तेलिया तोचा के लिए तेलिया तोचा वाले लोगों को बहुत सोच समझ कर कोस्मेरिक का चुनाव करना होता है कई बार उन्हें पीमपल की समझ से भी जिलनी पड़ती है लेकिन पतन जली ऐलो राजर का उपयोग तेलिया तोचा के लिए बहुत ही लापकरी है अपयोग नंबर 8, डार्क सरकर के लिए कई बार तनाव के कारण नीन पूरी होने के कारण आखों के नीचे काले गहरे यानी सरकर आ जाते है इनका प्रभाव न सिर्फ सुन्दर का पड़ता है बल की वेक्ति मतों पर भी नजर आता है इसे शुपाने के लिए लोग मिकप का सहारा लेते हैं लेकिन उससे भी तोचा का नुकसान भी भी होता है ऐसे में पतंजरी एलिवराख जेल की बात करें तो सदाक सरकर को शुटकर आप आने के लिए बहुती फायदे मन्द है पतंजरी एलिवराज जल के उपयोग राज सरकर की समस्या भी काफी हद तक कम कर देता है उपयोग नमबर 9 सेविंग या वैक्सिंग के बाद तोचा सविदनिशिल हो जाती है कई बार तोचा लाल या तोचा पर दाने भी उबर आते हैं इस तीती में पतंजरी एलिवराज जल लगाने के बाद वहां पर थंड़ा मैसुद होने लगता है और वहां पर आराम मिलने लगता है उपयोग नमबर 10 बालो के लिए यह सच हाई कि अगर पतंजरी ऐलोरा जल की फाइदे की बात करें तो यह बालों के लिए भी बहुत लाब करिए आप इस बालों में खुपसुरब बढ़ाने के लिए बहुत लगा सकते हैं आगे देखिए पतंजरी ऐलोरा जल का उपयोग कैसे करें अगर आप पतंजरी एलोराइ जल का उपयोग Harr सही तरह के से किया जाए तो इसका असर और जल्डी हो सकता है इस ज्यल को आप फेश वास की तरह उपयोग कर सकते, इसे झाउट स्ग्रेम की तरह घोट कर सकते, आप ईलवरा जल के अपनी मनपसेंद फेस पैक में मिक्स करके आप अपयोग कर सकते हैं इसमें आप मेड़कप हटाने के लिए भी उपवक कर सकते हैं पहले आप पतंजरी एलविरा जल को शेरे पर लगाए और फिर रूइक का इस्तमाल करके हलके हलके हातों में पूछ ले इस तोचा को पर क्रीम पी तरह भी उप्योग कर सकते हैं आप इसे बालों में और एंडी और सरसों के तेल के साथ प्यक बनाकर लगा सकते हैं अगर आप